तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे अपने CSS के tutorial में pseudo element selector के बारे में पढ़ेंगे। हमने जो पिछली वीडियो में जो Selector कवर किए थे वो थे simple Selector, Combinator Selector, attribute Selector और pseudo class Selector। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे pseudo Element Selector के बारे में पढ़ेंगे। हमारे पास कितनी टाइप्स की सूडो एलिमेंट्स आते हैं? हमारे पास सिक्स टाइप के आते हैं, यानी कि आफ्टर है, बिफोर है, उसके बाद first letter, first line, selection और प्लेस होल्डर। तो इनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले जो हमारे पास आता है आफ्टर और बिफोर है, इसको हम कैसे लिखते हैं? इसको हम लिखते हैं अपने पैराग्राफ या किसी भी एलिमेंट के अंदर लिखते हैं, यानी कि अपने टेक्स्ट से पहले लिखते हैं। बिफोर को हम अपने टेक्स्ट से पहले लिखेंगे और जो आफ्टर है इसको हम टेक्स्ट के बाद यानी कि यूज़ करते हैं। यानी कि हमने अगर कोई चीज़ इसमें ऐड करनी है, कोई चीज़ लिखनी है, उसकी स्टाइलिंग करनी है अपने टेक्स्ट से, पैराग्राफ जो अंदर आता है हमारे पास पी टैग्स है, पी टैग्स के अंदर जो पैराग्राफ है उससे पहले हमने कोई चीज़ किसी चीज़ को लिखना है या कोई चीज़ की स्टाइलिंग करनी है तो बिफोर सूडो Element से करेंगे। उसके बाद अगर बाद में कोई चीज़ लिखनी है तो आफ्टर से करेंगे। तो इस तरीके से इसका हम यूज़ करते हैं। इसको हम टैग्स के बाहर नहीं लिखते, टैग्स के अंदर जो पैराग्राफ आता है उसके हम ऊपर और नीचे इसके एंड में यानी कि फर्स्ट और एंड में इसको यूज़ करते हैं, बिफोर और आफ्टर को। तो इसको हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। मैंने अपनी फ़ाइल ओपन की हुई है, मैं आपको सेव करके दिखाता हूँ। हमने जो पिछले tutorial में जो फाइल बनाई थी वो मैंने <clears throat> ओपन की हुई है। ये देखें, ये हमारे पास एक इमेज है, एक पैराग्राफ है, यानी कि एक फॉर्म टैग्स है। उसके बाद क्या आ रहा है, एक हमारे पास एक अनऑर्डर लिस्ट है, उसके बाद एक पैराग्राफ है, फिर हमारे पास एक आर्डर लिस्ट है, उसके बाद नीचे एक पैराग्राफ आ रहा है। और नीचे जो पैराग्राफ आ रहा है इसके अंदर हम अपनी लगाते हैं क्या बोला, ये जो हमारे पास सूडो क्लास आ रही है आफ्टर और बिफोर, बिफोर और आफ्टर का यूज़ हम इसके अंदर करते हैं। मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। एक मिनट, मैं यहाँ पे ये एक नेम हटा देता हूँ। इसमें हम क्या करेंगे, इस पैराग्राफ को में अगर हमने इसके शुरू में कोई चीज़ डालनी है, मिसाल के तौर पे हम यहाँ पे लिखेंगे। अच्छा, इसको लिखने का तरीका क्या है, इसको हम डबल कोलन से लिखते हैं। जो क्लास थी हमारी वो हम लिखते थे सूडो क्लास के अंदर हम सिंगल कोलन लगाते थे, लेकिन सूडो एलिमेंट्स में हम डबल कोलन लगाते हैं। उसके बाद हमने अगर बिफोर में कोई चीज़ लिखनी है तो लिखेंगे यहाँ पे इसको। इसके साथ हम एक और प्रॉपर्टी का भी यूज़ करते हैं जो है कंटेंट। इसके अंदर हम इसका कंटेंट लिखते हैं कि हमने इसके अंदर कोई चीज़ लिखनी क्या है, और स्टाइलिंग करने के लिए हम स्टाइलिंग करेंगे। और <clears throat> यानी कि हम इसको एक और प्रॉपर्टी आती है कंटेंट, तो इसका हम यूज़ करेंगे। इसके अंदर हम स्ट्रिंग में आता है, स्ट्रिंग लगाएंगे हम यहाँ पे। मिसाल के तौर पर मैंने इसके अंदर जो चीज़ लिखनी है Pseudo Element. <clears throat> तो मैंने ये लिखा Selector, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिख दिया Selector, Pseudo Element Selector. अब हम क्या करते हैं, अब मैं इसको कलर दे देता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं इसका कलर रख देता हूँ रेड कलर, ठीक हो गया। और इसका बैकग्राउंड हम कलर दे देते हैं, बैकग्राउंड कलर मैं क्या कर देता हूँ, मैं ये कर देता हूँ येलो, येलो। अब हम क्या करते हैं, इसी तरीके से हम आफ्टर को भी लगा लेते हैं। यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, आफ्टर लगा लेता हूँ, यानी कि पैराग्राफ है और पैराग्राफ के अंदर क्या आ रहा है, आफ्टर सूडो क्लास, यानी कि सूडो एलिमेंट्स आफ्टर जो है। अब इसके अंदर भी वैसे लिखेंगे, यानी कि कंटेंट है, कंटेंट लिखेंगे प्रॉपर्टी, उसके अंदर हम फिर स्ट्रिंग लगाएंगे। स्ट्रिंग के अंदर जो हम चीज़ जो लिखना चाहते हैं, यानी कि मैं क्या लिखना चाहता हूँ, यहाँ पे लिख देते हैं after pseudo Element, ठीक हो गया। यहाँ पे कलर का निशान लगा देते हैं। अब हम इसका भी कलर चेंज कर लेते हैं। <clears throat> इसका हम कलर क्या लिख देते हैं, मैं इसका कलर हम कर लेते हैं ब्लू, ठीक हो गया। उसके बाद इसका बैकग्राउंड कलर हम क्या कर देते हैं, मैं इसका बैकग्राउंड कलर येलो कर देता हूँ, ठीक हो गया। उसके बाद हम क्या करते हैं, बैकग्राउंड कलर में रेड कर देता हूँ, ठीक हो गया। रेड नहीं करते, ग्रे कर देते हैं, वाइट ग्रीन ग्रे ग्रे। अच्छा, <clears throat> अब हम इसको सेव करके देखते हैं और इसका फ़ॉन्ट साइज़ भी हम बढ़ा लेते हैं। यहाँ पर इसका भी फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा दे देते हैं, यानी कि फ़ॉन्ट वेट बढ़ा लेते हैं। फ़ॉन्ट, फ़ॉन्ट वेट मैं कर देता हूँ बोल्ड। उसके बाद फ़ॉन्ट साइज़ भी दे देते हैं, फ़ॉन्ट साइज़ 25 पिक्सल का। और यहाँ पर भी हम इसी तरीके से इसको भी दे देते हैं फ़ॉन्ट वेट, फ़ॉन्ट वेट मैं कर देता हूँ इसका बोल्ड। उसके बाद फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो मैं कर देता हूँ 25 पिक्सल। सेव करते हैं, ये देखें ये पैराग्राफ के स्टार्ट में क्या लिखा हुआ आ रहा है, जो पैराग्राफ हमारा स्टार्ट उसके बिल्कुल ही फर्स्ट लाइन में हमें pseudo Element Selector मिल रहा है। किसकी मदद से? ये बिफोर सूडो Element की मदद से मिल रहा है। उसके एंड में हम अगर जाएं, ये क्या हो गया, ये हमने अच्छा, इसके अगर मैं एंड में जाऊँ तो अच्छा, इसके लास्ट में जो आफ्टर है उसने काम नहीं किया है। मैं देखते हैं कोई मिस्टेक है, अगर आफ्टर हमारा क्यों नहीं काम कर रहा। आफ्टर यहाँ पर मिस्टेक हो गया है, स्पेलिंग मिस्टेक है, वहाँ हम ठीक कर लेते हैं। अब हम सेव करते हैं दोबारा, हमारी स्पेलिंग मिस्टेक थी। ये देखें, अब यहाँ पे लास्ट में भी ये जो हमारा आफ्टर सूडो एलिमेंट्स लिखा हुआ आ रहा है, ये आफ्टर एलिमेंट्स की मदद से आ रहा है, ठीक है। इस तरीके से हम, अ, यानी कि सूडो एलिमेंट्स बिफोर और आफ्टर का यूज़ करते हैं। उसके बाद जो हमारे पास आ रहा है, यानी कि उसके बाद आता है हमारे पास फर्स्ट लेटर और फर्स्ट लाइन। फर्स्ट लेटर का मतलब है ये जो हमारा फर्स्ट लेटर लिखा हुआ है, मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे हम इस पैराग्राफ के अंदर फर्स्ट लेटर मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। हम इसको ख़त्म कर देते हैं। अब हम इसको क्या करते हैं, इस सूडो क्लास और बिफोर और आफ्टर को मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो पैराग्राफ के अंदर मैं जाता हूँ, हम आपको, मैं एक मिनट, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस जगह पे हम लिखते हैं सिंपल, मैं यहाँ पे ए लिख देता हूँ, ठीक है, कैपिटल। अब जो पहला लेटर हमारा क्या लिखा हुआ है, ए लिखा हुआ है। अब अब हम इस ए की स्टाइलिंग करेंगे, यानी कि यहाँ पे आऊँगा मैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, फर्स्ट लेटर क्लास यानी कि एलिमेंट्स लगाना है। हम क्या करेंगे, अपने पैराग्राफ में लगाएंगे। जो पैराग्राफ आ रहा है उसका जो भी हमारे पास दो पैराग्राफ आ रहे हैं, एक ऊपर है एक नीचे है। अब हम इसका फर्स्ट लेटर जो है, फर्स्ट लेटर, तो इसका फर्स्ट लेटर हम क्या करना चाहते हैं, इसका कलर जो है क्या हो जाए, इसका कलर रेड हो जाए, ठीक हो गया। इसका बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर लेते हैं, बैकग्राउंड इसका कलर क्या हो जाए, ब्लैक हो जाए। उसके बाद फ़ॉन्ट साइज़, फ़ॉन्ट साइज़ कितना हो जाए, ट्वेंटी पिक्सल। फ़ॉन्ट वेट भी हम रख लेते हैं। फ़ॉन्ट वेट मैं कितना कर लेता हूँ, फ़ॉन्ट वेट हम कर लेते हैं बोल्ड, ठीक है। इसको सेव करते हैं।
ये देखें, ये जो हमारा पास फर्स्ट जो लेटर्स आ रहा है ए, ठीक है, वो क्या हो गया है, उसका कलर रेड हो गया है, ठीक है, उसका बैकग्राउंड कलर भी आ गया है, तो उसको फ़ॉन्ट वेट भी लग गया है, फ़ॉन्ट साइज़ भी उसका आ गया है जो हमने इसमें जो लगाया था, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम पढ़ते हैं फर्स्ट लाइन। अब इस पैराग्राफ की जो फर्स्ट लाइन है वो हम क्या करना चाहते हैं, उसको देखना चाहते हैं, यानी कि पैराग्राफ के अंदर जो फर्स्ट लाइन आ रही है हम उसकी स्टाइलिंग करना चाहते हैं। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं क्लास यानी कि लिख लेता हूँ एलिमेंट्स फर्स्ट लेटर। हम यहाँ पे क्या करते हैं, फर्स्ट अप फर्स्ट लाइन लिखनी है हमने, लाइन, तो इसी को यही कलर, यही बैकग्राउंड, यही फ़ॉन्ट साइज़ हम उसके अंदर लगा लेते हैं। सेव करते हैं अपनी फर्स्ट लाइन के अंदर। ये देखें जो हमारी फर्स्ट लाइन थी उसका क्या हो गया है, उसका कलर भी आ गया है, बैकग्राउंड कलर भी आ गया है। फर्स्ट लाइन जो है एलिमेंट्स इस तरीके से काम करती है, यानी कि आप किसी भी टैग्स के अंदर लगा सकते हैं, ज़रूरी है हम पैराग्राफ के अंदर लगाएं, आप बोल्ड के अंदर लगा दें, इटैलिक हो गया हमारा, अंडरलाइन, सुपर स्क्रैप, ठीक है, फॉर्म हो गया, किसी भी चीज़ के अंदर लगा सकते हैं। उसके बाद आता है सिलेक्शन। सिलेक्शन क्या काम करती है, यानी कि हम किसी भी चीज़ को सिलेक्शन करते हैं। मिसाल के तौर पे <clears throat> ये जो है हमारी, हम, क्या है हमारे पास, ये आर्डर लिस्ट आ रही है। अगर मैं इसकी कॉपी करूँ, देखो सिलेक्शन मैंने इसकी किया है तो इसका बैकग्राउंड कलर क्या हो गया है, ब्लू हो गया है और इसका कलर वाइट हो गया है। इसी तरीके से अगर मैं <clears throat> इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करूं, यहाँ से देखें इसका बैकग्राउंड कलर क्या है, ब्लू है और इसका कलर को क्या हो गया है, वाइट हो गया है। मैं इसका बैकग्राउंड कलर और कलर अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ, इसके अंदर कुछ स्टाइलिंग करना चाहता हूँ, यानी कि ये मेरा कलर ना है कोई और कलर है, तो हम सिलेक्शन सूडो एलिमेंट्स के ज़रिए कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाके मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिलेक्शन, सिलेक्शन। अब हम क्या करते हैं, हम कलर रेड कर देते हैं, बैकग्राउंड कलर हम हटा देते हैं, ठीक हो गया। उसके बाद फ़ॉन्ट साइज़, फ़ॉन्ट वेट भी मैं हटा देता हूँ। अब जब मैं क्या करता हूँ, मैं इसको सेव करता हूँ, सिर्फ हमने कलर क्या कर दिया, रेड कर दिया है। अच्छा एक मिनट, हम कलर <clears throat> नहीं करते, हम सिर्फ बैकग्राउंड कलर करते हैं। बैकग्राउंड कलर मैंने क्या कर दिया, रेड। सेव करते हैं। अच्छा जब अब मैं थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूँ, ये देखें, अब जब मैं इस पैराग्राफ को क्या करूँगा, सिलेक्ट करूँगा, तो ये देखें इसका बैकग्राउंड कलर क्या आ रहा है, इसका बैकग्राउंड कलर रेड कलर का आ रहा है। इस तरीके से हम इसको ब्लू कर सकते हैं, जो मर्ज़ी रखना चाहें हम वैसे कर सकते हैं। यानी कि मिसाल अगर मैं यहाँ पे <clears throat> ब्लू करूँ तो ये ब्लू हो जाए, ब्लू तो हमारे पास ऑलरेडी आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे ग्रीन कर दूँ, ग्रीन। तो अब इसका क्या आएगा, इसका बैकग्राउंड कलर हमारे पास ग्रीन आएगा। जैसे मैं इसकी सिलेक्शन करूँगा, ये देखें मैं किस चीज़ को सिलेक्ट करूँगा, ये देखें इसका कलर ब्लू आ रहा है, लेकिन हमने इसको कहाँ लगाया हुआ है, पैराग्राफ के अंदर लगाया हुआ है। तो पैराग्राफ का कलर क्या आएगा, मैं इसको ये देखें इसका पैराग्राफ बैकग्राउंड कलर क्या आ रहा है, ग्रीन आ रहा है, यानी कि हम अपनी मर्ज़ी से इसमें चेंजिंग कर सकते हैं। उसके बाद आता है प्लेस होल्डर। प्लेस होल्डर <clears throat> ये हमारे पास जो है प्लेस होल्डर हमारे पास एच टी एम एल फाइव में आया था फॉर्म टैग्स के अंदर, हम इसको यूज़ करते हैं। यानी कि मैं आपको दिखाता हूँ फॉर्म टैग्स के अंदर हम इसको किस तरह यूज़ करते हैं। मिसाल के तौर पे ये जो फॉर्म टैग्स लिखा हुआ है हमारा, अगर हम चाहते हैं कि हमारे फॉर्म टैग्स के अंदर पहले से ही हमें कोई चीज़ यहाँ पे लिखी हुई नज़र आए, यानी कि अगर हमने नेम लिखना है तो हमें एक हिंट मिलनी चाहिए, ठीक है, हमारे यूज़र को यहाँ से उसको पता लगना चाहिए कि यहाँ पे हमने क्या लिखना है, इसलिए हम वहाँ पे ऑलरेडी पहले से एक नेम लिखते हैं। जब हम इस पर कोई चीज़ लिखते हैं तो वो नेम क्या हो जाता है, ख़ुद ब खुद ही हट जाता है। वो लिखते हैं हम प्लेस होल्डर्स की मदद से। मैं यहाँ पे इसके अंदर नेम लिख के दिखाता हूँ। हम अपने प्लेस होल्डर में चलते हैं, यानी कि इन फॉर्म टैग्स के अंदर चलते हैं। फॉर्म टैग्स के अंदर मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। ये हमारा फॉर्म टैग्स है, ये इनपुट के अंदर मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्लेस होल्डर। अब इसके अंदर हम जो चीज़ लिखेंगे, मैं लिख देता हूँ Meister ilyas। अब Meister ilyas मुझे पहले से लिख, लिखा हुआ नज़र आएगा इसके अंदर। जब हम इसके अंदर कोई चीज़ टाइप करेंगे तो ये खुद ब खुद ही हट जाएगा। इसको सेव करके देखते हैं, ये देखें। अच्छा एक मिनट, यहाँ पे हमने स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया। अब मैं सेव करता हूँ। ये देखें, ये हमें इसके अंदर Meister ilyas लिखा हुआ नज़र आ रहा है। जब इसके अंदर मैं कोई चीज़ टाइप करता हूँ तो वो ख़ुद ब खुद हट जाता है। ये देखें Meister ilyas हट गया। अब मैं इसमें कोई भी चीज़ टाइप कर सकता हूँ अपने इनपुट के अंदर। अब मैं चाहता हूँ ये जो Meister ilyas लिखा हुआ आ रहा है, अगर हमने इसका कलर चेंज करना है, ठीक है, इसके इसकी कोई भी स्टाइलिंग करनी है, तो हम प्लेस होल्डर जो हमारे पास एक pseudo Element Selector आता है उसके ज़रिए कर सकते हैं। अब मैं इसकी थोड़ी स्टाइलिंग करता हूँ अपने सूडो एलिमेंट्स के ज़रिए, यानी कि हम इसको हटा देते हैं। एक मिनट, मैं यहाँ पे लिखता हूँ जो हमारा इनपुट है, ठीक है, उसके अंदर क्या आ रहा है, यानी कि प्लेस होल्डर, ठीक है। अब इसका मैं कलर क्या कर देता हूँ, मैं इसका कलर रेड कर देता हूँ, ठीक हो गया। और इसका font weight, font weight bold कर देते हैं।
और फ़ोन फ़ॉन्ट साइज़ भी लगा देते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी पिक्सल का। मैंने इसमें फ़ॉन्ट साइज़, फ़ॉन्ट वेट और इसको बोल्ड कर दिया है। कलर क्या कर दिया इसका, रेड कर दिया है। इसको सेव करते हैं। ये देखें अब इसका कलर क्या हो गया है, रेड हो गया है और इसका फ़ॉन्ट साइज़ ट्वेंटी पिक्सल का आ रहा है और इसके अंदर क्या आ रहा है, यानी कि फ़ॉन्ट वेट जो है इसका बोल्ड आ रहा है Meister ilyas का। तो इस तरीके से हम इसको प्लेस होल्डर को यूज़ करते हैं। मैं इसका थोड़ा सा कम कर देता हूँ, यानी कि फ़ॉन्ट हम फ़ॉन्ट साइज़ मैं इसका हटा देता हूँ। तो अब दोबारा सेव करते हैं। ये देखें अब हमारे पास जो है वो सेंटर में आ रहा है। फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ाने से वो थोड़ा ज़्यादा ओवर हो गया था, ओवरफ्लो कर रहा था। अच्छा, अब हमारे पास ठीक आ रहा है। इस तरीके से जो हमारी प्रॉपर्टी है, यानी कि आफ्टर क्या करते हैं हम, आफ्टर और बिफोर को पैराग्राफ के, यानी अगर हमने अगर कोई चीज़ शुरू में लिखनी हो फर्स्ट लाइन से पहले तो पैराग्राफ के तो बिफोर से लिखते हैं, एंड में अगर लिखनी हो तो आफ्टर से लिखते हैं। इस तरीके से जो फर्स्ट लेटर है, अगर हमने किसी भी एलिमेंट का फर्स्ट लेटर यानी कि पहला जो करैक्टर होता है स्पेलिंग का, अगर हमने उसके स्टाइलिंग करनी है तो उसके ज़रिए इस तरीके से करते हैं। तो फर्स्ट लेटर से करते हैं। फर्स्ट लाइन क्या करते हैं, पूरी लाइन अगर हमने स्टाइलिंग करनी है तो फर्स्ट लाइन से करते हैं। सिलेक्शन से अगर हमने इस तरह की कोई भी चीज़ सेलेक्ट करते हैं तो उसका कलर पहले से ऑलरेडी हमें क्या मिलता है, ब्लू मिलता है। अगर हमने उसका कलर चेंज करना है तो इस तरीके से कर सकते हैं अपनी सूडो Element से। तो उसके प्लेस होल्डर तो हमने इस तरीके से करना है, ठीक है। मैं आपको फर्स्ट जो है लेटर मैं इसको आपको लगा के दिखाता हूँ एक बार, इसके अंदर आर्डर लिस्ट के अंदर, यानी कि इसके अंदर क्या आ रहा है, अनऑर्डर लिस्ट और आर्डर लिस्ट के अंदर लिस्ट हमारे पास दो तरह की लिस्ट आ रही है। मैं इन लिस्ट के अंदर आपको लगा के दिखाता हूँ अपना फर्स्ट लेटर, यानी कि लिस्ट है, लिस्ट के अंदर जो हमारे पास आ रहा है फर्स्ट लेटर। अब इसका कलर क्या हो जाए, रेड हो जाए, इसका फ़ॉन्ट वेट क्या हो जाए, बोल्ड हो जाए। इस तरीके से मैं इसको सेव करता हूँ। तो इसका थोड़ा साइज़ सेव करते हैं एक मिनट। ये देखें अब इसका पहला वर्ड क्या आ रहा है, यानी कि रेड कलर का आ रहा है, इसका वेट आ रहा है हमारे पास, फ़ॉन्ट वेट बोल्ड आ रहा है। इसको मैं साइज़ भी थोड़ा बढ़ा देता हूँ। इसका साइज़ हम क्या कर देते हैं, फ़ॉन्ट साइज़ मैं इसका कर देता हूँ ट्वेंटी फाइव पिक्सल। सेव करते हैं। ये देखें ये फ़ॉन्ट यानी कि फ़ॉन्ट साइज़ इसका बढ़ गया है। हमारा पहला लेटर, जितने भी हमारे पास एल आई आ रहे थे उन सब का पहला जो लेटर था उसका colour, font weight, font size उसका बढ़ गया है। हम इस तरीके से इनकी स्टाइलिंग करते हैं अपने pseudo Element Selector को इस्तेमाल करके। तो तब तक के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye.